हाय एवरीवन जो इस वीडियो में मैं लेके आया हूँ आप लोगों के लिए, उसमें ये जो फ्रीक्वेंटली जो बच्चे क्वेश्चंस कर रहे हैं मतलब जो बेसिक क्वेश्चंस counselling के रिगार्डिंग जो बच्चे पूछ रहे हैं बार बार कि कैसे सीट अलॉट करनी है, कैसे नहीं करनी है मतलब सीट अलॉट करने के बाद किस तरीके से उसे आगे प्रोसीड करना है उसके अंदर। तो जो भी बेसिक क्वेश्चंस हैं और उसके आंसर्स मैं आपके लिए लेके आया हूँ, ताकि जो भी आपको डाउट्स इनके अंदर हो रहे हैं, वो आप डाउट अपने क्लियर कर सकें। एंड uh, मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो आपकी ये counselling है बहुत जल्दी स्टार्ट होने वाली है इसके अंदर। तो इसको लेके कोई भी आपको डाउट्स या इश्यूज अगर आपको आ रहा हो तो वो भी आप हमारे साथ शेयर करिए इस वीडियोस के अंदर। आप कमेंट्स बॉक्स में जाके अपना अपने डाउट्स वगैरह बता सकते हैं हमें। हम पूरी पूरी कोशिश कर रहे हैं कि आपके जो भी डाउट्स हैं वो क्लियर किए जाएँ अपनी साइड से। एंड और दूसरी चीज़ के counselling स्टार्ट होने के बाद घबराएँ नहीं किसी भी चीज़ के लिए। अगर आपको कुछ लग रहा हो कि कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आप हमें बताएँ, हम बिल्कुल आपको उसका पूरा आंसर आपको बताएँगे यहाँ से। तो बेसिक क्वेश्चंस जो भी हैं यहाँ से जो बताना चाहूँगा मैं आपको, जो स्टार्ट कर रहा हूँ अभी थोड़ी देर में, तो स्टार्ट करते हैं चलिए यहाँ से। जो पहला क्वेश्चन रहता है जैसे बच्चों का, जैसे आपकी स्क्रीन पे आप भी पढ़ पा रहे होंगे कि प्रथम चरण की counselling के लिए जो सीट आवंटित हुई है उस पर यदि मैं प्रवेश नहीं लेता हूँ तो क्या मैं आगामी चरणों की counselling के लिए पात्र रहूँगा या नहीं। इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि अगर आप तो जो फर्स्ट counselling आपकी आएगी, फर्स्ट जो आपका अलॉटमेंट का वो स्टार्ट होगा जब आपका, तो अगर आप उसके अंदर पार्टिसिपेट नहीं करते हैं तो किसी ने ये पूछा है कि आगे के लिए आप मतलब सेकंड counselling के लिए आप, आप एलिजिबल रहेंगे कि नहीं, तो उसका आंसर ये है कि प्रथम चरण की counselling में आवंटित सीट पर यदि प्रवेश नहीं लेते हैं तो आगामी चरणों पर की counselling के लिए आप पात्र नहीं रहेंगे। मतलब अगर आप फर्स्ट counselling के अंदर अपना नाम नहीं डालते हैं तो सेकंड और थर्ड counselling में आप एलिजिबल नहीं रहेंगे। तो आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आप जो भी कॉलेज सेलेक्ट करें उसको बड़े ध्यान से करें, अपना सोच समझ के कि आपको कौन सा कॉलेज लेना है, कौन से कॉलेज में आपको एडमिशन लेना है, तो आप वही counselling में कॉलेज डालें और उस कॉलेज को फिर आप जो भी आए उसके हिसाब से आप उसको लें, क्योंकि अगर आप वो चीज़ नहीं लेते हैं तो आगे चल के आपको इशू क्रिएट होगा। देखिए, अगर चॉइस फिलिंग में आपको नहीं मिलता है आपके चॉइस का कॉलेज तो आगे जाके आप उसको चेंज कर सकते हैं, अपग्रेड कर सकते हैं, बट जो भी आप कॉलेज आपके हिसाब से लिस्ट में डालते हैं वो उसी हिसाब से आपके मार्क्स के अकॉर्डिंगली आपको अलॉट किए जाते हैं, तो उसको आपको क्लेम तो करना होगा, नेक्स्ट counselling के अंदर आप उसको चेंज कर सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन जो मोस्टली स्टूडेंट पूछते हैं वो ये है कि प्रथम चरण की counselling में मुझे कोई सीट आवंटित नहीं हुई है, क्या मैं द्वितीय चरण की counselling के लिए पात्र रहूँगा। ये हिंदी में जो आप पढ़ पा रहे हैं, इसमें जो आवंटित नहीं हुई मतलब अलॉट नहीं हुई है, और द्वितीय चरण मतलब सेकंड counselling और प्रथम चरण मतलब फर्स्ट counselling, तो इसमें आप कंफ्यूज नहीं हो। इसका जो आंसर है वो ये, यदि प्रथम चरण की counselling में कोई सीट आवंटित नहीं हुई है तो आप द्वितीय चरण की counselling के लिए पात्र रहेंगे। अगर फर्स्ट counselling में आपको कोई भी सीट आपके मार्क्स के अकॉर्डिंगली अगर आपको अलॉट नहीं की गई है तो आप उसके लिए परेशान ना हो, आपको सेकंड counselling के अंदर वो सीट आपको अलॉट की जाएगी।
आपके मार्क्स जैसे जिस हिसाब से आपके मार्क्स आए हैं उसके हिसाब से आपको सीट्स यहाँ पर अलॉट की जाती हैं। तो जो अगर फर्स्ट counselling में नहीं हुई तो सेकंड counselling में आपको आएगी, बट उसमें आप पार्टिसिपेट ज़रूर करेंगे। फर्स्ट counselling में जो भी आपको आए उसमें आपको क्लेम करके सेकंड counselling के लिए प्रोसीड करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या राज्य स्तरीय counselling में अपग्रेडेशन का विकल्प प्रथम चरण के प्रवेश में उपरांत ही उपलब्ध है? मैं क्वेश्चन एक बार और पढ़ देता हूँ। क्या राज्य स्तरीय counselling में अपग्रेडेशन का विकल्प प्रथम चरण के प्रवेश में उपरांत में उपलब्ध है? तो इसका आंसर है, राज्य स्तरीय counselling में प्रवेश अभ्यर्थी को प्रथम और द्वितीय चरण की counselling में प्रवेश के उपरांत अपग्रेडेशन का विकल्प दिए जाने की सुविधा है। मतलब जो आप फर्स्ट counselling के अंदर जब आप देखेंगे तो उसी में आपको सेकंड counselling का अपग्रेडेशन का ऑप्शन मिल जाएगा। मीन्स आपको कोई कॉलेज अलॉट हुआ है और आप उसको अपग्रेड कराना चाहते हैं तो वो आपको उसका ऑप्शन फर्स्ट counselling में ही मिल जाएगा। आप अगर जैसी फर्स्ट counselling आप भरेंगे उसमें आपके साइड में एक अपग्रेडेशन का ऑप्शन आएगा। अगर आप अपना कॉलेज वो अपग्रेड कराना चाहते हैं, अगर आपको लगता है कि ये कॉलेज आपको नहीं चाहिए, आपको इससे बेटर चाहिए या आपके एरिया के पास चाहिए, मान लीजिए आपको आपके सिटी के बाहर कॉलेज मिला है, अगर आप चाह रहे हैं कि हमें नहीं अपने सिटी का कॉलेज चाहिए, तो आप उसमें बिल्कुल अपग्रेडेशन का जो ऑप्शन आता है वो आप उसके अंदर सेलेक्ट कर सकते हैं और सेकेंड counselling के अंदर आपका वो आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैं अपग्रेडेशन का विकल्प किस प्रकार से दे सकता हूँ? मतलब अगर आपको अपग्रेड कराना है तो आप किस प्रकार से उसको करवा सकते हैं, क्या उसका प्रोसीजर रहेगा। अभ्यर्थी अपग्रेडेशन का विकल्प अपने क्रेडिट प्रोफाइल में उपलब्ध अपग्रेडेशन ऑप्शन में कर सकते हैं। कैंडिडेट, सॉरी माफ कीजिएगा, अभ्यर्थी अपग्रेडेशन का विकल्प अपने कैंडिडेट प्रोफाइल में उपलब्ध अपग्रेडेशन ऑप्शन में दे सकते हैं। जो आपकी कैंडिडेट प्रोफाइल है उसके अंदर एक अपग्रेडेशन का आपको एक ऑप्शन दिया जाएगा। तो आप अपना जो है अभ्यर्थी मतलब स्टूडेंट्स, तो जो भी आप स्टूडेंट्स हैं वो अपना कैंडिडेट प्रोफाइल के अंदर जाके अपग्रेडेशन का ऑप्शन दे सकते हैं, मतलब उसका ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको अपग्रेड कराना है। जो ऑनलाइन आपकी साइट है उसके अंदर आप ये जाके करवा सकते हैं आपका। प्रथम चरण की counselling में आवंटित सीट पर मैंने प्रवेश लिया है एवं प्रवेश के समय मैंने द्वितीय चरण हेतु अपग्रेडेशन का विकल्प दिया है, तो क्या अपग्रेडेशन न होने की स्थिति में पूर्व सीट की आ, पू, मेरी पूर्व सीट यथावत रहेगी अथवा नहीं रहेगी? मीन्स मान लीजिए आपने फर्स्ट counselling के अंदर जो आपने आ, सीट आपको अलॉट हुई है उसी के साथ ही आपने सेकंड counselling counselling सीट है उस जब सेकंड आपका जो counselling होगा उसमें आपने अपग्रेडेशन के लिए डाल दिया, तो अगर अब वो अपग्रेड नहीं होता है तो क्वेश्चन ये है कि आपकी जो पुरानी सीट थी जो आपको अलॉट हुई है वो आपके पास रहेगी या नहीं रहेगी। तो इसका आंसर जो दिया गया है वो ये है, यदि आपने प्रथम चरण की counselling में आवंटित सीट पर प्रवेश लिया है एवं अपग्रेडेशन का विकल्प लिया है तथा <clears throat> द्वितीय चरण में अपग्रेड नहीं होता है तो इसी दशा में आपकी प्रथम चरण की प्रवेश सीट यथावत रहेगी। यथावत रहेगी मतलब रहेगी। इन द सेंस कि अगर आप फ़र्स्ट counselling के अंदर सेकंड counselling एडिशन का अपग्रेडेशन करते हैं और वो अपग्रेड नहीं हो पाता है, बाय चांस आपके मार्क्स उतना नहीं होता है या वो सीट नहीं बचती है या किसी और को अलॉट हो जाती है, तो उस उसमें आपकी वो जो पुराना जो आपको अलॉट हुआ है वो कहीं नहीं जाता है, वो आपका पुराना अलॉटमेंट आपके पास रहता है। अभी भी आपके पास चांस रहता है कि आप वो पुराने कॉलेज में पुरानी सीट पे अपना आप एडमिशन ले सकें, वो सीट आपकी कहीं नहीं जाती। इस चीज़ के लिए परेशान ना हो कि बहुत स्टूडेंट्स का ये डाउट रहता है कि हमने अपग्रेडेशन में डाल दिया तो जो हमारी पुरानी सीट थी वो चली जाएगी। तो आपकी पुरानी सीट कहीं नहीं जाती, जो एक बार आपको अलॉट हो गई है, जब तक वो अपग्रेड होके दूसरे में आप नहीं पहुंचेंगे तब तक वो सीट आपके पास रहेगी, अनटिल एंड अनलेस आप उसको अपनी उससे मतलब अगर आप उसको क्लेम ना करें। जैसे फर्स्ट counselling में अगर आपको जो अलॉट हुई है उसको आप क्लेम करें, सेकंड counselling के अपग्रेड के लिए जाएं और अपग्रेड में अगर आपका हो जाता है तो वो सेकंड सीट आपको अलॉट हो जाएगी, जो अपग्रेडेशन वाली लिस्ट है वो अपग्रेड हो जाएगी आपके में, वो ये हट दी जाएगी, फिर ये सीट फ्री हो जाती है बाकी स्टूडेंट्स के लिए। बट ऐसा नहीं होता कि अपग्रेड नहीं हुआ और ये सीट भी आपके पास से हटा दी जाएगी, तो ऐसा ऑप्शन नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीय चरण की counselling में आवंटित सीट पर मैंने प्रवेश लिया है एवं प्रवेश के समय मैंने मॉप अप चरण हेतु अपग्रेडेशन का विकल्प दिया है, तो क्या अपग्रेडेशन न होने की स्थिति में मेरी पूर्व सीट यथावत रहेगी अथवा नहीं रहेगी? तो इसका जो आंसर था, यदि आपने द्वितीय चरण की counselling में आवंटित सीट पर प्रवेश लिया है अथवा प्रथम चरण की counselling के प्रवेश से से प्रवेशित एवं अपग्रेडेशन का विकल्प दिया है तथा मॉप अप चरण में आप अपग्रेड नहीं होते, ऐसी दिशा में आपकी प्रथम चरण द्वितीय चरण की प्रवेश यथा। ये सवाल भी सेम वैसा ही है जैसा मेरा पुराना सवाल था कि अगर आप कोई भी सीट अलॉटमेंट में जो आपको हुई है उससे अपग्रेडेशन के लिए जाते हैं, किसी भी स्थिति में जाते हैं, मॉपअप की स्थिति में जाते हैं या अपग्रेडेशन के विकल्प को लेके जाते हैं, दोनों ही स्थिति में आपकी पहले वाली सीट आपके पास रहेगी जब तक आपको सेकंड सीट अलॉट नहीं हो जाती। अगर आपकी पुरानी वाली सीट आपको नई सीट आपको अलॉट नहीं होती है तो आप पुरानी सीट पर एडमिशन ले सकते हैं, वो आपके पास से नहीं जाती है। जब आपकी पुरा नई सीट आपको अपग्रेड हो जाएगी, आपको वहाँ पर एडमिशन हो जाएगा, अगर आपके मार्क्स ऐसे हुए, आपके मार्क्स I hope सबके अच्छे ही मार्क्स आए हैं, तो अगर वो आपके आगे आते हैं, वो मार्क्स पे अगर आपको सीट अलॉट हो जाती है तो फिर आप नेक्स्ट उस पर मूव कर सकते हैं। मेरे द्वारा प्रथम चरण अथवा द्वितीय चरण की counselling में आवंटित सीट पर मैंने प्रवेश लिया है एवं प्रवेश के समय मैंने द्वितीय चरण अथवा मॉप अप चरण हेतु अपग्रेडेशन का विकल्प दिया है, तो क्या अपग्रेडेशन होने की स्थिति में मुझे अपग्रेडेड सीट महाविद्यालय श्रेणी में प्रवेश लेने अनिवार्य होगा?
अपग्रेडेशन के विकल्प दिए जाने के अनुक्रमांक में द्वितीय चरण अथवा मॉप अप चरण में अपग्रेड होने की स्थिति में आपको अपग्रेडेड सीट महाविद्यालय श्रेणी में प्रवेश लेना अनिवार्य है। ऑनलाइन अपग्रेडेशन प्रक्रिया के दौरान अपग्रेडेशन होने पर अभ्यर्थी की पूर्व प्रवेक्षित सीट स्वस्थ निरस्त हो जाती है एवं दूसरे पात्र अभ्यर्थी को मेरिट के अनुसार आवंटित की जाती है। ये वही सीन है जो मैंने आपको पहले बताया था कि जब आपका अपग्रेडेशन हो जाता है, मान लीजिए अभी आप किसी कॉलेज में आपको अलॉट हुआ है, आपने वो कॉलेज नहीं चाहिए, आपको अपग्रेड कराना है, आपने अपग्रेडेशन में डाला है, जैसे ही आपका अपग्रेडेशन में नाम आ जाता है, मान लीजिए आपने जो कॉलेज के लिए डाला अपग्रेडेशन में वो आपको मिल गया, तो आपका जो अलॉट करा हुआ पहला वाला कॉलेज था वो आपके पास से लिस्ट में से हट जाएगा। क्यों? क्योंकि वो बाकी स्टूडेंट्स को अलॉट होगा। ये आप समझिए स्टेप बाय स्टेप चलता है। मतलब मान लीजिए आपने कोई चीज़ अपग्रेडेशन में डाली, आपको अपग्रेडेशन वाली चीज़ अलॉट हो गई, तो पुरानी चीज़ सेकंड स्टूडेंट्स के पास चली जाएगी जो उसके लिए डालेंगे, वो सीट आपके पास से हट जाएगी। जो ये आपको जो है द्वितीय चरण में माप ऑफ में चरण में अपग्रेड होने की स्थिति में ये आपको पता चल जाएगा, है ना, महाविद्यालय में प्रवेश लेना अनिवार्य होता है। अब आप ये नहीं कर सकते, मान लीजिए आपने अपग्रेडेशन में डाला है और आप ये चाह रहे हैं कि नहीं मुझे अपग्रेडेशन में आपको मिल गया है उसके बाद मैं पुराना ही कॉलेज लूँ, तो ये पॉसिबल नहीं होता है। इसलिए counselling में बहुत सोच समझ के आप कॉलेज डालें। आप जब सिलेक्ट करते हैं कॉलेजेस, वो भी लिस्ट बहुत सोच समझ के सिलेक्ट करें, क्योंकि अगर अपग्रेड करते हैं तो वो भी सोच समझ के करें, क्योंकि अपग्रेड करने के बाद आप उसमें बैकआउट नहीं कर पाएंगे। आपने कोई कॉलेज के लिए डाला है, आपका अपग्रेडेशन हो गया है, वो कॉलेज आपको अलॉट हो गया है, पुराना कॉलेज आपकी लिस्ट से निकल जाएगा। आप चाहें कि वापस आ जाएं तो वो पॉसिबल नहीं होता है। आप एक बार अपग्रेड हो गए तो फिर आपको वो कॉलेज अलॉट हो जाएगा। इसलिए कोशिश ये करें कि बार बार कंफ्यूज ना हो, क्योंकि इससे क्या है आपको तो परेशानी होगी होगी, बाकी जो स्टूडेंट्स हैं आपके साथ के उनको भी इश्यूज होते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट सीट्स में बहुत कम सीट्स रहती हैं, आपको मालूम है अलग अलग कैटेगरीज हैं, अलग अलग कैटेगरी वाइज आपको सिलेक्ट करना पड़ता है। S T, S C, O B C, general अलग अलग रहता है, बच्चों के पास सीट्स काफ़ी कम रहती हैं, तो जिन बच्चों का नहीं मिल पाती हैं सीट्स तो वो बहुत इशू हो जाता है इसकी वजह से कि आपने एक सीट का अपग्रेड किया फिर आप वापस उसी में करवाना चाह रहे हैं। तो इससे बेटर है आप अपना कॉलेज सीट बहुत सही तरीके से अपने विकल्प को चुनें, ताकि बाकी स्टूडेंट्स को भी परेशानी ना हो और आपका भी आराम से अलॉटमेंट हो जाए। प्रवेक्षित सीट से त्याग पत्र दिए जाने की प्रक्रिया क्या होती है, मतलब जो आपके प्रवेक्षित सीट आपको मिली है उससे त्याग पत्र मतलब उसको छोड़ने की प्रक्रिया क्या होती है। नियम अनुसार प्रथम चरण में प्रवेश के उपरांत समय सारणी टाइम शेड्यूल में प्रदर्शित समय विधि के भीतर सीट को त्याग पत्र प्रवेक्षित संस्था में ऑनलाइन दिया जा सकता है। समय विधि के उपरांत किसी भी चरण में प्रवेश के पश्चात त्याग पत्र दिए जाने पर नियम अनुसार सीट लिविंग बॉन्ड की बाध्यता लागू होगी। इसमें यह है कि मान लीजिए आपको किसी सीट अलॉट हुई थी, आपने अपग्रेडेशन में डाला, उनका एक टाइम शेड्यूल रहता है, उस शेड्यूल के भीतर ही आप उस सीट को छोड़ सकते हैं। आपको ऑनलाइन ही उसमें देना पड़ेगा, आपको कोई ऑफलाइन जाके आपको कोई भी लेटर या कुछ साइन नहीं करना है। आप ऑनलाइन प्रति होती है, मतलब एक कॉपी होती है, आप उसको सबमिट कर सकते हैं पुराने वाले कॉलेजेस के अंदर, जिससे वो आपकी सीट का अलॉटमेंट हटा दिया जाएगा। उनको भी अपग्रेडेशन की लिस्ट जाती है हर कॉलेज के अंदर। आप ये परेशान मत होइए कि आप कैसे जाके वहाँ पर बोलेंगे या बात करेंगे, तो उसका कोई इशू नहीं होता है। हर कॉलेजेस के अंदर एक अपग्रेड लिस्ट जाती है, वो लिस्ट चेक करते रहते हैं। अगर आपका उस कॉलेज में नाम है, उनको अलॉट हुआ है, तो उनके पास वो लिस्ट रहेगी। आप उनको ऑनलाइन अगर आप जो भी आप अपना कॉपी देंगे तो उनके पास ऑलरेडी आपका नाम रहता है, वहाँ पर रजिस्टर्ड हो जाता है। और अगर आप अपग्रेड भी करते हैं तो उनके पास अपग्रेडेड लिस्ट भी आती है कि आपने ये कॉलेज छोड़ दिया है और उनको नेक्स्ट कॉलेज में आपने एडमिशन लिया है, तो वहाँ से भी अगर आप ऑनलाइन भी उनको बोल देंगे तो वो हट जाता है। आप ये याद रखिए कि एक बॉन्ड आपके साथ में भरा जा रहा है। किसी भी कॉलेज में एडमिशन के टाइम पे आजकल गवर्नमेंट कॉलेज में जो बॉन्ड भरे जा रहे हैं, इसका ज़रूर ध्यान रखें, क्योंकि वो बॉन्ड बहुत ज़्यादा अगर आपने एक बार साइन कर दिया है तो वो बॉन्ड आप हटा नहीं सकते हैं अपने पास से। उसमें आपको कई चार्ज रहते हैं, वो आपको देना पड़ता है। गवर्नमेंट सीट्स वैसी कम होती हैं, तो इस चीज़ का बहुत ध्यान रखें आप। यदि मैं प्रथम चरण की counselling में आवंटित सीट पर प्रवेश लेता हूँ और उस सीट से त्याग पत्र देता हूँ तो क्या आगामी चरणों की counselling के लिए पात्र रहूँगा? प्रथम चरण की आवंटित सीट अथवा किसी भी चरण में प्रवेश लेने के उपरांत सीट के त्यागपत्र देते हैं तो आप counselling के समस्त आगामी चरणों के लिए अपात्र होंगे। त्यागपत्र देने की स्थिति में अभ्यर्थी का पंजीयन निरस्त हो जाएगा। अगर आप किसी भी कॉलेज में एडमिशन नहीं ले रहे हैं और अगर आप त्याग पत्र देते हैं, आप counselling से हटते हैं, तो आप आने वाले किसी भी उसमें आप एलिजिबल नहीं होंगे। मीन्स अगर आपने अपग्रेडेशन के लिए नहीं डाला है। ये क्वेश्चन आप एक बार फिर से सुनिएगा। यदि आप प्रथम चरण की counselling में आवंटित सीट पर प्रवेश लेता हूँ एवं उस सीट से त्याग पत्र देता हूँ, मतलब आपने कोई कॉलेज अलॉट हुआ है आपको और आपने वो कॉलेज ले लिया, उसके बाद आगे चल के अगर आपने त्याग पत्र मीन्स टीसी या जो भी आपने उसको अलॉटमेंट को छोड़ दिया, उस कॉलेज को आपने नहीं लेना चाहा, तो आप आने वाले उसमें अगर आपने कोई आपने उसमें आगे आपने नहीं आपने सेकंड counselling के लिए आपने अपग्रेड किया है अपने आप को, तो वो कॉलेज अगर आपका लेने के बाद अगर आप छोड़ते हैं तो आप आगे वाली counselling में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वो कॉलेज आपको अलॉट हुआ था, आपने अपग्रेड नहीं डाला, आपको अपग्रेड डालना चाहिए था सेकंड थर्ड counselling में, अगर वो आपको कॉलेज पसंद नहीं था तो आपका अपग्रेड हो जाता, बट अगर आपका आप अपग्रेड भी नहीं मिला आपको, मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपने डाला, आपने कॉलेज अलॉट हुआ है आपको एंड आपको वो कॉलेज मिल गया, आपने अपग्रेड के लिए डाला, आपको नहीं मिला, और आपने उस कॉलेज से भी आपने त्याग पत्र दे दिया, मतलब आपने वहां से रजिस्ट्रेशन हटा लिया अपना, तो आप सेकंड counselling में नहीं बैठ पाएंगे क्योंकि आपका ऑलरेडी अपग्रेडेशन हट चुका है और वो कॉलेज जो आपको अलॉट हुआ था वो भी आपने छोड़ दिया, तो आप आने वाली counselling के अंदर आप नहीं हो पाएंगे, आपका पंजीयन निरस्त हो जाएगा। मीन्स जो आपका neet का एग्जाम जो आपने दिया है इससे आपका एलिजिबिलिटी हटा दी जाएगी।
तो ये चीज़ का बिल्कुल गलती ना करें। अगर अनटिल एंड अनलेस अगर आप सोच रहे हैं कि नहीं मुझे अगले साल फिर से एग्जाम अपेयर करना है, नहीं मैं मतलब फर्स्ट टाइम ही अटैम्प्ट था या सेकंड अटैम्प्ट था, और आप अगर चाह रहे हैं कि नहीं मुझे अगले साल फिर से अटैम्प्ट करना है, तो हाँ इस मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि वो आप सीट वैकेंट छोड़ दें, ताकि जो आने वाले बच्चे हैं बाकी जिनको कॉलेज चाहिए, जो कॉलेज प्रेफर कर रहे हैं, ताकि उनको वो कॉलेज मिल जाए। होता क्या है कि अगर बच्चे इस डिसीजन में बहुत लेट हो जाते हैं, counselling ख़त्म होने वाली होती है, कई बच्चे उस टाइम पे कॉलेज लेफ्ट करते हैं कि नहीं हमें नहीं करना, हमें तो उससे अपग्रेड चाहिए था, फॉर एग्जांपल हमें अपनी सिटी का चाहिए था, उस टाइम पे वो सीट वैकेंट होती है तो वो बड़े इश्यूज हो जाते हैं, वो सीट साल भर वैकेंट जाती है। इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें, क्योंकि वो जो सीट अगर counselling ख़त्म हो गई है और उसके बाद आप त्याग पत्र दे रहे हैं, देखिए उसमें आपको एक तो बॉन्ड की इशू आएगा, आपको अमाउंट आपको पे करना पड़ेगा बॉन्ड का, जो कि काफ़ी ज़्यादा होता है, तीस लाख के लगभग वो अमाउंट होता है, जो कि I think बहुत बड़ा अमाउंट है। तो इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखें कि तीस लाख खाली बिना किसी उसके पे करना आपको बहुत ही भारी पड़ेगा। एंड सेकेंड थिंग, वो सीट मेन इंपॉर्टेंट है। देखिए बात पैसे की कम ज़्यादा है, और बाकी जो बच्चा वो साल वो कॉलेज लेना चाहता था एंड उसको वो कॉलेज नहीं मिला, उसका पूरा साल वेस्ट होना वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखें आप। इस चीज़ में बिल्कुल आप एक बार नहीं, आप हज़ार बार हमसे सवाल कर लें इस चीज़ को लेके। आप कमेंट बॉक्स में जितना चाहें आप सवाल कर सकते हैं। अगर किसी और को इश्यू हो रहा है तो आप प्लीज़ उसको वहाँ पर आप समझा सकते हैं अपने साइड से। अगर उनको नहीं होता है तो आप हमारे चैनल की जो भी वीडियोस उनको नहीं समझ में आ रही वो दिखा दें, उनको बोलें आप कमेंट करने। बट इस चीज़ को आप बार बार पूछे करें, इसमें कोई गलती नहीं करें, क्योंकि इस चीज़ में गलती करना मतलब ये मान के चलिए कि आपने पूरे एग्जाम सही से दिए, सारी चीज़ें करी, आपने पूरे साल भर मेहनत करी, और counselling के टाइम पे अगर आप कोई भी मिस्टेक कर रहे हैं और उसकी वजह से किसी को अलॉटमेंट नहीं मिलता है या आपको अलॉटमेंट नहीं मिलता है, तो ये बहुत बड़ा लॉस होगा। तो इस चीज़ को बहुत ज़्यादा ध्यान में रखें और इस चीज़ को बिल्कुल ध्यान रखें अपने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि मैं प्रथम चरण की counselling में आवंटित सीट पर प्रवेश लेता हूँ एवं प्रदर्शित समय वृद्धि के उस सीट के त्यागपत्र देता हूँ, मुझे कितना शैक्षणिक शुल्क वापस करना पड़ेगा? मीन्स अगर आपने फर्स्ट counselling के अंदर जो सीट ली है उसमें आपने ले लिया, मतलब आपने अलॉट कर दिया और आपने उसके बाद त्याग पत्र देते हैं आप, तो जो आपका कितना अमाउंट है वो आपको वापस मिल जाएगा। यदि आप द्वितीय चरण की counselling में दो दिवस पूर्व तक, दो दिवस पूर्व मतलब दो दिन पहले तक, अगर सेकंड counselling के दो दिन पहले तक त्याग पत्र देते हैं तो आपकी जमा की गई फीस के दस परसेंट, अधिकतम दस हजार रुपये <clears throat> कटकर आपकी फीस counselling समाप्त हो जाती है। अ, समाप्त के उपरांत वापस कर दी जाती है। एनआरआई अभ्यर्थी द्वारा उपयुक्त समय सीमा के त्याग पर दिया उस पर रुपये पच्चीस हजार कटौती की जाएगी। देखिए इसका दोनों चीज़ों में अलग अलग है। अगर आप सेकंड counselling से पहले अपना रजिस्ट्रेशन जो आपने लिया है उस सीट का अगर आप कैंसिल करवाते हैं तो उसमें आपकी जो जमा की गई राशि है, जो भी राशि आपसे जमा करवाई गई उसका दस जो दस परसेंट होता है, टेन परसेंट उसका आपको कट कर आपकी फीस में counselling में वापस मिल जाएगा आपको।
और जो एनआरआई अभ्यर्थी होते हैं मतलब जो एनआरआई स्टूडेंट से जो एनआरआई कोटे से एडमिशन लेते हैं ऑब्वियस सी बात है जो एनआरआई कोटे से ले रहे हैं, उनकी फ़ीस भी आपसे डबल होती है। एंड उसका जो आपका जो डिपॉजिट है मेन जो मिनिमम डिपॉजिट आपसे करवाते हैं, वो भी ज़्यादा होता है। तो ये मान के चलिए कि नॉर्मल स्टूडेंट्स का दस हज़ार रुपये तक आपका कट कर वापस आ जाता है और बाकी बच्चों का जो एनआरआई कोटे से ले रहे हैं, पच्चीस हज़ार रुपये तक कट जाता है उनका, नॉर्मल स्टूडेंट का दस हज़ार रुपये तक कट के वापस आता है। प्रवेशित सीट से त्यागपत्र देने पर सीट लिविंग बॉन्ड कब चालू आ, कब लागू होगा? द्वितीय चरण की counselling के दो दिवस पूर्व तक त्यागपत्र देने पर नियमानुसार सीट लिविंग बॉन्ड लागू नहीं होगा, परंतु निर्धारित समय सीमा के उपरांत त्याग पत्र दिए जाने पर सीट लिविंग बॉन्ड लागू। मीन्स जो आपका बॉन्ड रहता है, आपका कॉलेज सीट्स के साथ जो भी बॉन्ड होता है, अगर आप सेकंड counselling के दो दिन पहले तक अगर वो आप अपना कैंसिल करवाते हैं तो जो आपका बॉन्ड है वो आप पे एलिजिबल नहीं होगा। अगर आप उसके बाद अगर आप करवाएँगे तो बॉन्ड आप पे एलिजिबल होगा, आपको वो बॉन्ड के हिसाब से आपको पैसे वहाँ पे करने होंगे क्योंकि आपने अपना कॉलेज रजिस्ट्रेशन वहाँ से हटा दिया है। counselling स्टार्ट हो चुकी थी, आपने वो नहीं किया अटेंड, आपने कॉलेज अलॉट लेने के बाद आपने उसको हटाया है, तो वो बॉन्ड के हिसाब से आपको पैसे पे करने पड़ेंगे। इसलिए अगर आप नहीं लेना चाहते वो कॉलेज तो सेकंड counselling के दो दिन पहले तक का आपका टाइम रहता है, आप त्याग पत्र या टीसी जो भी है अपना रेजिग्नेशन वो दे सकते हैं उसके अंदर। द्वितीय चरण में भाग लेने हेतु अभ्यर्थी की पात्रता क्या होनी चाहिए? सेकंड counselling में पार्ट लेने के लिए आपकी एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया क्या होना चाहिए, ये पूछा है उन्होंने। द्वितीय चरण में द्वितीय चरण में अभ्यर्थी भाग ले सकते हैं जो counselling हेतु पंजीकृत है एवं जिन्हें प्रथम श्रेणी चरण की counselling में कोई सीट आवंटित नहीं हुई है अथवा प्रथम चरण की counselling में प्रवेशित ऐसे अभ्यर्थी जिन्हें द्वितीय चरण की counselling हेतु प्रथम चरण से प्रवेश के उपरांत अपग्रेडेशन का ऑप्शन दिया गया है। क्या होता है कि कई बार आपके मार्क्स जो आपको आए हैं उसके हिसाब से आपको कॉलेज अलॉट होते हैं तो वो लिस्ट वाइड अलॉट होते हैं। कई बच्चे जो होते हैं उनको क्या है कि बाहर का कॉलेज, मान लीजिए कि फॉर एग्जांपल जबलपुर का कॉलेज है या कोई अपग्रेडेशन में कॉलेज है, ग्वालियर का कॉलेज है, वो लिस्ट में ऊपर आते हैं, बट आपको वो दिए गए हैं और आपके मार्क्स उस हिसाब से थे कि आपको अपग्रेडेशन का कॉलेज ऑलरेडी मिला हुआ है। मान लीजिए आपको जबलपुर का कॉलेज मिला है पर आप चाहते हैं कि नहीं मुझे उससे नीचे का जो मेरे एरिया के लोकलाइज पास में कॉलेज है मुझे वो ज़्यादा प्रेफर करना है, तो आपको एक जो है अपग्रेडेशन का ऑप्शन दिया जाता है इसके अंदर, तो वो आप अपग्रेडेशन का ऑप्शन जो है आप सिलेक्ट कर सकते हैं। और वो स्टूडेंट जिनको फर्स्ट counselling में सीट नहीं मिली है वो भी सेकंड counselling में बिल्कुल आप उसके लिए एलिजिबल होते हैं। अगर आपने फर्स्ट counselling में पंजीकृत किया हुआ है, मतलब आपने उसमें रजिस्ट्रेशन किया हुआ है फर्स्ट counselling में, तो आप सेकंड counselling के लिए बिल्कुल एलिजिबल हैं। आपको अगर कॉलेज नहीं मिलता है फर्स्ट counselling में तो सेकंड counselling में आप बिल्कुल आपको कॉलेज अलॉट किया जाएगा। देखिए इसमें दो तरीके के कॉलेज आपको अलॉट होते हैं, प्राइवेट और गवर्नमेंट। अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है तो आपको प्राइवेट कॉलेज अलॉट होगा, आपको अलॉटमेंट ज़रूर होगा।
और इसके अंदर चॉइस फिलिंग रहता है। चॉइस फिलिंग के अंदर आप दोनों ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्योंकि इसमें क्या रहेगा, आपको ऑप्शंस रहेंगे। अगर आप सोच रहे हैं कि सिर्फ मैं गवर्नमेंट ऑप्शन सेलेक्ट कर लूँ या खाली प्राइवेट ऑप्शन सेलेक्ट कर लूँ, मेरे हिसाब से आपको दोनों ऑप्शन सेलेक्ट करने चाहिए, क्योंकि उसमें क्या है, आपको आपके मार्क्स के हिसाब के आपको अपग्रेड कॉलेजेस जो रहते हैं, अगर आपको गवर्नमेंट मिल रहा है तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो आप प्राइवेट के लिए भी बहुत सारे ऑप्शन हैं। एमबीबीएस है, बीडीएस है, बाकी बी एच एम एस है, बैम्स है, बाकी कॉलेजेस भी हैं। और मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, ये सारे कॉलेजेस में सारे में आपको डॉक्टरेट की डिग्री मिलती है, तो कोई भी कॉलेज आप ऐसा प्रेफर ना करें कि आपको एमबीबीएस है मिल रहा है और बीडीएस मिल रहा है तो मैं बीडीएस क्यों करूँ। बहुत ज़्यादा स्कोप होता है हर कॉलेज में, हर अपने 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 हिसाब से अलग अलग डिग्रीज का बहुत स्कोप्स हैं। एमबीबीएस का अलग स्कोप है, बीडीएस का अलग स्कोप है, बैम्स का अलग स्कोप। बहुत से लोग उसी फील्ड में जाना प्रेफर करते हैं। लोग सोचते हैं कि नहीं बीडी एमबीबीएस नहीं मिला तो बीडीएस किसी काम का नहीं है, तो ऐसा बिल्कुल आप नहीं सोचें। बीडीएस भी बहुत अच्छा ऑप्शन है। इवन मतलब मैं आपको कहना चाहूँगा कि एमबीबीएस से बेटर ऑप्शन भी कई बार लोग समझते हैं बीडीएस को, क्योंकि उसमें प्रैक्टिकल नॉलेज अच्छी होती है और आपको पेस के स्केल भी आपका काफ़ी अच्छा है। एमबीबीएस में आपको पीजीज में काफ़ी इश्यूज होते हैं, एमबीडीएस के अंदर भी आप बाकी आप एमडीएस वगैरह कर सकते हैं। इसके अंदर दोनों ही मेरे लिए बराबर हैं। बाकी बी एच एम एस, बैम्स ये सब भी आपको गवर्नमेंट जॉब्स के लिए बहुत अच्छे रहते हैं, बहुत से लोग सेलेक्ट करते हैं। तो इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखें आप कि अपना counselling जो भी भर रहे हैं उसके अंदर दोनों चीज़ों का डालें, बीडीएस भी डाल के रखें। अगर आपको बीडीएस गवर्नमेंट अलॉट होता है तो बहुत ही अच्छी बात है, उसकी भी काफ़ी वैल्यू है, तो आप दोनों चीज़ें कर सकते हैं। और आप अगर फर्स्ट counselling में अलॉटेड नहीं मिला तो सेकंड counselling में मिलेगा आपको, और अगर आप चाहें तो उसमें अपग्रेडेशन का ऑप्शन भी है, आप वो सिलेक्ट कर सकते हैं। क्या द्वितीय चरण माप चरण के भाग लेने हेतु पिन चॉइस फिलिंग एवं लॉकिंग करना अनिवार्य है? द्वितीय चरण मॉप चरण में भाग लेने हेतु सभी पात्र अभ्यर्थी को निर्धारित अग्रिम शुल्क एडवांस फीस जमा करने के पश्चात चॉइस फिलिंग एवं चॉइस लॉकिंग किए जाना अनिवार्य होगा। मीन्स अगर आपने सेकंड counselling के अंदर अगर आपने कोई भी आपने कॉलेज लिया है तो उसमें आपको एडवांस फीस जमा करनी पड़ती है एंड चॉइस फिलिंग रहता है उसके अंदर भी, मतलब आपको चॉइस फिलिंग के साथ साथ आपको उसको लॉक भी करना होगा। ऐसा नहीं कि आप चॉइस फिलिंग आपने कर दी है सेकंड ऑप्शन, मतलब सेकंड counselling के लिए आप थर्ड counselling में भी अपग्रेड कराना चाहते हैं उसको। मान लीजिए आपको सेकंड counselling में भी नहीं मिला कॉलेज आपकी पसंद का, अगर आप चाहते हैं कि हमें थर्ड counselling में जाना है, बट आपको सेकंड counselling के लिए उसके साथ चॉइस फिलिंग के साथ साथ उसको लॉक भी करना पड़ेगा। पात्र अभ्यर्थी को मॉप अप चरण में क्या करना होगा? ऐसे अभ्यर्थी को मॉप अप चरण के चॉइस फिलिंग एवं लॉकिंग के पूर्व दो लाख रुपए का अग्रिम शुल्क के रूप में जमा करानी होगी। एवं एनआरआई अभ्यर्थी को दस लाख रुपए अग्रिम शुल्क में जमा कर ताकि तभी होगी, तभी वे चॉइस फिलिंग एवं चॉइस लॉकिंग कर पाएंगे। पात्र अभ्यर्थी मतलब जो भी एलिजिबल स्टूडेंट्स हैं उनको मॉपअप चरण जो होता है उसमें क्या करना है, इसमें आपको क्या करना है, चॉइस फिलिंग के दौरान आपको चॉइस फिलिंग के टाइम पे आपको लॉकिंग से पहले, मतलब कोई भी अपग्रेडेशन लॉक से पहले आपको दो लाख रुपए का अग्रिम शुल्क के रूप में जो भी आ, ये एक अग्रिम शुल्क आप ये मान के चलिए कि आपको दो लाख से पहले सिक्योरिटी डिपॉजिट रहता है आपका। अग्रिम शुल्क मीन्स सिक्योरिटी डिपॉजिट रहता है, वो आपको दो लाख रुपए आपका जमा करवाते हैं। नॉर्मल स्टूडेंट से दो लाख रुपए जमा करवाते हैं, एनआरआई से दस लाख रुपए का है, वो आपको जमा करवाना पड़ेगा ताकि चॉइस फिलिंग के टाइम पे आप चॉइस लॉकिंग करें। ये एक्चुअली जो पैसे जमा करवाए जा रहे हैं ये इसलिए करवाए जा रहे हैं ताकि आप इस चीज़ को बहुत सीरियसली लें, इसलिए ये पूरा चार्ज हो सकता है वो दो लाख रुपए आपको वापस ना मिलें। इसलिए कभी भी चॉइस फिलिंग के टाइम पे अगर कोई चीज़ आप लॉक कर रहे हैं तो पहले अपने <clears throat> सब चीज़ों मशवरा कर लें, अपने तरफ से पूरी चीज़ें आप ध्यान में रखें कि हमें ये पैसा जमा करना होगा और उसके बाद हमें ये चीज़ लॉक करनी होगी। ये आपका अमाउंट रिवर्सिबल नहीं है, ये आपको रिटर्नेबल नहीं है, ये आपको पैसा आपका वापस नहीं मिलेगा। इसलिए आप जब भी चॉइस फिलिंग करें, लॉकिंग करें, बहुत सोच समझ के करें। अपग्रेड करना है अपग्रेड करें, नहीं करना है वो कॉलेज नहीं लेना है तो सेकंड counselling थर्ड counselling से दो दिन पहले आपके पास टाइम रहता है, आप उसको निकाल सकते हैं। मॉपअप चरण हेतु अग्रिम शुल्क रुपए दो लाख रुपए दस लाख रुपए का समायोजन किस तरह से होगा, मीन्स उसका किस तरीके से आपको उसका वो पूरा डिपोजिशन रहेगा। सीट आवंटित होने की स्थिति में प्रवेश के समय ये राशि आवंटित संस्था के कुल श्रेणिक शुल्क में समायोजित कर दी जाएगी। यदि मॉपअप राउंड के अंदर कोई सीट आवंटित नहीं होती है तो निर्धारित समय सीमा में ये राशि अभ्यर्थी के बैंक खाते में वापस कर दी जाएगी। परंतु अभ्यर्थी जिन्हें मॉपअप चरण में कोई सीट आवंटित होती है और वे आवंटित सीट पर प्रवेश नहीं लेते हैं तो इस दशा में अभ्यर्थी द्वारा जमा की गई अग्रिम शुल्क दो लाख रुपए दस लाख रुपए सजागत हो जाएगी। आपका यही मैं आपको थोड़ी देर पहले समझा रहा था कि अगर आपको मॉपअप के टाइम पे, counselling के टाइम पे आपको ये सीट नहीं अलॉट हो पाती है तो ये अमाउंट उनकी साइड से रिवर्ट कर दी जाएगी आपके अकाउंट में, जिसमें आपने जहाँ से आपने ट्रांसफ़र किया है, जो आपने अकाउंट नंबर डाला है उसमें ये आपके पास वापस आ जाएगी। बट अगर आपको अलॉट हो गई है और उसके बाद अगर आप नहीं ले रहे हैं तो ये रिवर्ट नहीं की जाएगी। आपने जो दो लाख रुपए जमा किए हैं, एनआरआई कोटे ने जो दस लाख रुपए जमा किए हैं, ये आपको वापस नहीं दिए जाएंगे अलॉट होने के बाद। अलॉट होने के बाद आप नहीं लेते हैं तो ये रिवर्ट नहीं किया जाएगा। अगर नहीं अलॉट होता है तो आपके अकाउंट में वापस आ जाएगा। और ये क्वेश्चंस जो आपने देखे ये बहुत ही बेसिक क्वेश्चंस थे जो कि आपके बहुत लोगों को इश्यूज होता है और ये क्वेश्चंस बार बार पूछे जाते हैं क्योंकि ये मनी जो भी जमा करवा रहे हैं, पैसे जमा करवा रहे हैं, इसको लेके बहुत स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन रहता है कि अमाउंट वापस मिलेगा नहीं मिलेगा। तो मैंने आपको क्लियर कर दिया है, अगर आप अलॉट हो चुके हैं, आप कर दिया है आपने जमा, और अगर आप अपने उससे छोड़ते हैं तो ये पैसा वापस नहीं आएगा, और अलॉट नहीं हो पाता है तो वापस आ जाएगा। इसके अलावा भी अगर आपके पास कोई क्वेश्चंस आते हैं, बहुत छोटे छोटे से क्वेश्चंस होते हैं, बहुत बहुत हल्के हल्के से क्वेश्चंस के स्टूडेंट घबरा जाते हैं, परेशान हो जाते हैं कि इसमें क्या करना है, तो उस क्वेश्चंस के लिए आप हमें बिल्कुल जो है हमारा कमेंट सेक्शन में उसमें आप बताएँ। और जो भी हम अपनी तरफ से जो भी उनका सवालों का जवाब होगा, अगर हमें आपको कोई इशू हो रहा होगा तो हम आपको बिल्कुल वहीं कमेंट सेक्शन में बताएँगे। हमारा इंस्टाग्राम पे पेज है, अगर आपको लग रहा होगा इंस्टाग्राम पे आपको कुछ पूछना है तो हम डायरेक्ट आप वहाँ पर हमसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं वन टू वन, हम बिल्कुल उसको सवाल का जवाब देंगे। और इसमें कोई भी गलती ना करें, आप एक एक चीज़ को दस दस बार, सौ सौ बार, जितनी बार आपको पूछना है आप पूछिए। आपको परेशानी हो रही है आप आगे वीडियो शेयर कीजिए लोगों को जिनको आप बता सकते हैं। बहुत स्टूडेंट्स हैं जो कि इस चीज़ को लेकर परेशान होते हैं, इसमें गलतियाँ करते हैं और आपका पूरा साल वेस्ट हो जाता है। आपकी सारी पढ़ाई, आपका पूरा टाइम सिर्फ ये counselling की वजह से वेस्ट हो जाता है। कई बार स्टूडेंट्स इसमें नहीं भर पाते हैं, चॉइस फिलिंग गलत कर देते हैं, वो बिल्कुल ना करें। आप इस चीज़ को देखें, आगे शेयर करें, इसमें कमेंट करें और जो भी आपको परेशानी हो रही है हमें बताएँ, हम बिल्कुल अपने साइड से इसमें पूरी आपकी हेल्प करेंगे। Thank you so much.